आइए इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताते हैं। चर्बी वाले प्रसाद पर एक्शन में केंद्र जानकारी मिल रही है। केंद्र सरकार प्रसाद विवाद पर आंध्र प्रदेश से रिपोर्ट मांगी है। नड्डा बोले, मैंने आज चंद्रबाबू नायडू से बातचीत की है, प्रसाद विवाद की जांच करेगी एफ एस एस ए आई और प्रसाद पर हुए टेस्ट की भी जांच होगी। जे पी नड्डा ने यह भी कहा, तिरुपति के लड्डू प्रसादम में पशु चर्बी का जो आरोप है उसे क्लियर किया जाए। केंद्र की तरफ से अब स्टेट से जवाब मांगा गया है, एफ एस एस ए आई की तरफ से अब जांच की जाएगी और यह पता लगाया जाएगा कि चर्बी के आरोप में क्या सच्चाई, और यह बड़ा आरोप है, इसे लेकर के केंद्र की तरफ से एक्शन लिया गया है। प्रसाद पर केंद्र ने आंध्र सरकार से बात की है और जे पी नड्डा ने इस पूरे मामले में स्वास्थ्य मंत्री ने एक्शन लेते हुए यह कहा कि चर्बी वाले प्रसाद पर एक्शन लीजिए, सबसे पहले जरूरत है क्लैरिफिकेशन, इसके लिए एफ एस एस ए आई को इन्वॉल्व किया गया है और यह बड़ी खबर है, केंद्र की ओर से एक्शन लिया गया। प्रसाद विवाद पर केंद्र सरकार ने आंध्र सरकार से एक रिपोर्ट मांगी है, डिटेल्स मांगे गए हैं और ये कहा है जे पी नड्डा ने कि आज मैंने चंद्रबाबू नायडू से बातचीत की है और प्रसाद विवाद की जांच F S S A I करेगा। प्रसाद पर हुए टेस्ट की जांच होगी, उसकी पूरी रिपोर्ट केंद्र की नजरों में होनी चाहिए। इसीलिए सीधे कांटेक्ट करके, सीधे बातचीत करके ये इंश्योर किया जा रहा है कि तिरुपति के लड्डू प्रसादम में पशु चर्बी का जो आरोप, पशु चर्बी एनिमल फैट को लेकर के जो बातें चल रही हैं, सियासत भी चल रही है, इस पे क्या है जांच, क्या है सच्चाई, इसके लिए केंद्र सरकार ने सीधे राज्य से रिपोर्ट मांग ली है।
बिल्कुल, ये इस वक्त की बड़ी खबर है। लगातार इस पूरे ही मामले को लेकर रिएक्शन भी और तमाम सियासत भी, और इस बीच में प्रसाद पर केंद्र ने आंध्र सरकार से रिपोर्ट मांगी है, पूरी रिपोर्ट तलब की गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जे पी नड्डा ने कहा कि मैंने आज चंद्रबाबू नायडू से बात की है, प्रसाद विवाद की जांच करेगा F S S A I और प्रसादम पर हुए टेस्ट की जांच होगी, ये भी जे पी नड्डा ने कहा कि तिरुपति के लड्डू प्रसादम में पशु चर्बी का आरोप, अब इस पूरे ही आरोप की जांच होगी।
आज ही मैंने चंद्रबाबू नायडू जी से, जैसे ये असल में ये खबर डिजिटल मीडिया के माध्यम से आई है और कुछ जगह पर रिपोर्ट हुआ है, तो जैसे ही ये खबर मुझे मिली मैंने चंद्रबाबू नायडू जी से बात की, उनसे मैंने डिटेल उसकी ली है और मैंने उनको कहा है कि आप तुरंत एक जो आपके पास अवेलेबल रिपोर्ट है वो रिपोर्ट आप मुझे भेज दें। उस रिपोर्ट को मैं एग्जामिन भी करूंगा, स्टेट रेगुलेटर से भी बातचीत करूंगा, उनके आ, आ, उनका क्या कहना है उसको भी जानूंगा, उस जो रिपोर्ट है जिस जिस सोर्स से आई है उस रिपोर्ट को पूरी तहकीकात करके उसके सारे पहलुओं को ध्यान में रख करके suitable action will be taken accordingly. जो भी कानून के दायरे में और जो भी हमारी नियमावली Food Safety Standards Authority of India के तहत आती है उसके तहत हम इस पर कार्रवाई करेंगे।
और इसी पर नीरज पांडे हमारे सहयोगी और जानकारियों के साथ जुड़ चुके हैं। नीरज, अब इस पूरे ही मामले को लेकर आंध्र सरकार से जवाब मांगा है केंद्र की सरकार ने।
जी बिल्कुल, आज स्वास्थ्य मंत्री जे पी नड्डा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उनसे जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि आज ही उनकी चंद्रबाबू नायडू से बात हुई है और बात के दौरान उन्होंने कहा है कि जो उनके पास रिपोर्ट आई है वो रिपोर्ट केंद्र सरकार को भेज दें। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि फूड सिक्योरिटी अथॉरिटी से भी इस मामले की पूरी जांच कराएंगे और जांच के दौरान, जांच के बाद जो भी दोषी पाया जाएगा उस पर कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मसला है, बहुत देश के करोड़ों हिंदुओं की आस्था का विषय है। ये बात केंद्र सरकार भी जानती है, ये बात राज्य सरकार भी जानती है और यही कारण है कि न सिर्फ राज्य सरकार इसमें एक्टिव मोड में है, केंद्र सरकार भी अब एक्शन के मोड में आ चुकी है। देश के स्वास्थ्य मंत्री जे पी नड्डा जो आज हंड्रेड डेज जो सरकार के हो गए थे उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए पहुंचे थे, उन्होंने इस मसले पर केंद्र सरकार का जो रुख है वो बिल्कुल साफ किया है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, और इंटरवीन करने के बाद जो रिपोर्ट आएगी वो भी नजर के सामने रहेगी। देखना होगा कि ये रिपोर्ट कब तक आती है और उस रिपोर्ट से क्या क्या चीजें निकल करके सामने आती हैं। और देखिए, महाराष्ट्र चुनाव से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। आपको बताएं, चुनाव से पहले अजित पवार की नई रणनीति सामने आई है। ज्यादा मुस्लिम उम्मीदवार उतार सकती है एन सी पी अजित गुट, ये खबर है। अपने कोटे की दस फीसदी सीट दे सकती है मुस्लिम उम्मीदवार को और मुंबई शहर में चार और एम एम आर रीजन में एक मुस्लिम उम्मीदवार उतारे जा सकते हैं, इस बात की खबर आ रही है। और मुंबई की बात करें तो एन सी पी अजित गुट को चार सीटें मिलने की उम्मीद है और इन सभी सीटों के जो उम्मीदवार होंगे वो मुस्लिम हो सकते हैं। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। मिलने वाली कोटे की चार सीटों पर मुस्लिम उम्मीदवार, ये जानकारी आ रही है।
अब इसके मायने है क्या और किस तरीके से पूरा ये आ, रणनीति आगे बढ़ती हुई समझ में आ रही है, ये समझने की कोशिश करते हैं। गणेश ठाकुर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गणेश, ये चुनाव का काउंटडाउन तो चल रहा है महाराष्ट्र में, इसको लेकर लगातार आगे हम देख रहे हैं कि हर पार्टी की ओर से तैयारी भी की जा रही है। अब अजित पवार की ओर से मुस्लिम कैंडिडेट ज्यादा उतारने को लेकर जो रणनीति समझ में आ रही है, विस्तार से जानकारी दीजिए।
जी देखिए, इस रणनीति की वजह से ही महागठबंधन या महायुति में कहीं ना कहीं दरार आती हुई नजर आ रही है। और पिछले कुछ दिनों में हम देख रहे हैं कि भाजपा के तमाम नेता, नितेश राणे या सभी लोग इसका विरोध कर रहे हैं कि अजीत पवार को हमने साथ लिया, हमारे हिंदुत्व के एजेंडे को उन्होंने अपनाया, उसके बाद ही हम एक होकर पिछले दो साल से सरकार चला रहे थे। लेकिन अजीत पवार जिस तरह मुस्लिम उम्मीदवारों के प्रति अपना उनका झुकाव है या उनको देने की कोशिश कर रहे हैं, उससे जो कोर वोटर भाजपा का है या महागठबंधन का है वो डिस्टर्ब होगा। आपको याद होगा कि लोकसभा चुनाव से पहले और लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद भी शिवसेना और भाजपा खास तौर पर ये उद्धव ठाकरे कांग्रेस इन पर आरोप लगाते रहे कि महाराष्ट्र में जो उनको विजय मिला वो मुस्लिम वोट के आधार पर मिला और जो शिवसेना भाजपा के साथ थी उस वो हिंदुत्व के मुद्दे से दूर हो गई। और ये आरोप लगातार उद्धव ठाकरे पर भाजपा करती रही। लेकिन अब जब अजीत पवार भाजपा के साथ हैं और वो मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट दे रहे हैं या उनको तवज्जो दे रहे हैं।
बिल्कुल गणेश, देखना होगा ये कॉन्ट्रास्ट लोगों को कितना समझ में आता है। जिस एजेंडे के साथ चले और जिन कैंडिडेट के साथ आप सामने आएंगे, इसका फैसला आप पब्लिक करेगी। शुक्रिया गणेश तमाम जानकारी के लिए।
अब आपको पीएम मोदी का एक वीडियो दिखाते हैं जो आज महाराष्ट्र के वर्धा से सामने आई है। पीएम ने विश्वकर्मा कारीगरों के प्रयासों को प्रदर्शित करने वाली एक प्रदर्शनी का दौरा किया। ये वहीं की तस्वीरें हैं। इस दौरान उन्होंने भगवान जगन्नाथ की कलाकृति भी खरीदी और उन्हें यू पी आई के माध्यम से, यू पी आई के जरिए पीएम मोदी ने भुगतान किया। ये देखिए आप,
तो पेमेंट मिल गया है क्या? जय जगन्नाथ। तो हमको क्या सजेस्ट करते हो आप, क्या ले जाएं हम? सबसे बढ़िया चीज क्या देंगे आप? हाँ, हमारे पूजा में रहेगा। तो पेमेंट मिल गया है क्या?
तिरुमाला के लड्डू पर
लड्डू पर सियासत गरमाई है। सीएम नायडू ने दोषियों पर कार्रवाई की बात कही है। पिछली सरकार ने नष्ट कर दिया था कई किलो प्रसाद। केंद्र सरकार ने भी आंध्र सरकार से रिपोर्ट मांगी है। नड्डा ने सीएम नायडू से बात की, एफ एस एस ए आई मामले की जांच करेगा।
प्रसाद में चर्बी विवाद पर हाईकोर्ट पहुंची जगन मोहन रेड्डी की पार्टी वाई एस आर सी पी। मौजूदा जज की निगरानी में सीएम नायडू के दावों की जांच की मांग उठाई।
लड्डू विवाद पर बोले कांग्रेस नेता पवन खेड़ा, कहा देश का माहौल खराब करना चाहती है बीजेपी, हमारी आस्था के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है।
प्रसादम में मिलावट को लेकर भोपाल में हिंदू संगठनों में गुस्सा के हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं ने जगन मोहन रेड्डी के खिलाफ किया जोरदार प्रदर्शन, सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग उठाई।
तिरुपति लड्डू विवाद पर अयोध्या के महंत राजू दास का बड़ा बयान, कहा गुनाहगारों को सजा मिलनी चाहिए और सजा के तौर पर फांसी मिलनी चाहिए। कांग्रेस ने आस्था को भी नहीं छोड़ा।
राम जन्मभूमि मंदिर के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास का बड़ा बयान, अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में भी तिरुपति मंदिर से आए थे एक लाख लड्डू, लड्डू में मिला था पशु और मछली का तेल।
मथुरा में कथावाचक देवकी नंदन ठाकुर ने प्रसाद में मिलावट का विरोध जताया, कहा दोषियों की ऊपर कार्रवाई सख्त से सख्त की जाए, सनातनियों को सचेत रहने की जरूरत।
महाराष्ट्र की वर्धा से कांग्रेस पर बरसे पीएम मोदी, कहा एस सी एस टी O B C को दबाते थे ये लोग, पिछले एक साल में हमने कांग्रेस की सोच को खत्म किया है।
पीएम मोदी का मिशन महाराष्ट्र, राष्ट्रीय पीएम विश्वकर्मा योजना के कार्यक्रम में शामिल हुए पीएम मोदी। वर्धा में पीएम ने देखी प्रदर्शनी।
दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह ने नक्सलवाद से पीड़ित लोगों से मुलाकात की, जल्द से जल्द नक्सलवाद से मुक्त करवाने का दिया आश्वासन।
गृहमंत्री अमित शाह ने कहा, जड़ से खत्म करेंगे नक्सलवाद। पीएम मोदी ने नक्सलवाद को खत्म करने का संकल्प लिया है। एक साल के भीतर नक्सलवाद को खत्म करने की बात कही।
कर्नाटक हाईकोर्ट के जज वी श्रीसानंदा ने बेंगलुरु के एक मुस्लिम बहुल इलाके को बताया मिनी पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ने जज की टिप्पणी का संज्ञान लिया। कर्नाटक हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार से मांगी है रिपोर्ट।
दिल्ली के जंतर मंतर पर जनता की अदालत लगाएगी आम आदमी पार्टी। बाईस सितंबर को सुबह ग्यारह बजे जनता की अदालत में अपनी बात रखेंगे अरविंद केजरीवाल।
सी एम पद की शपथ से पहले बोली आतिशी, कहा चार महीने तक सी एम रहते करूंगी दिल्ली वालों की रक्षा, नहीं बढ़ने दूंगी दिल्ली वालों के बिजली का बिल।
दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर आतिशी कल लेंगी शपथ। सुल्तानपुर माजरा से विधायक मुकेश अहलावत भी मंत्री बनेंगे। गोपाल राय, कैलाश गहलोत भी शपथ लेंगे।
आतिशी मंत्रिमंडल में शामिल होने पर आप विधायक मुकेश अहलावत ने केजरीवाल को शुक्रिया कहा। कहा ई डी सी बी आई ने तंग किया है इसलिए पार्टी छोड़ रहे हैं लोग, लेकिन मैं इनसे डरने वाला नहीं।
आज हरियाणा में चुनाव प्रचार करेंगे अरविंद केजरीवाल। जगाधरी निर्वाचन क्षेत्र से रोड शो। पांच अक्टूबर को विधानसभा चुनाव होंगे।
सूत्रों के हवाले से खबर, हरियाणा चुनाव से पहले कांग्रेस में नाराजगी का दौर जारी है। टिकट बंटवारे में हुड्डा कैंप को ज्यादा तरजीह दिए जाने से कुमारी सैलजा नाराज हैं। पिछले एक हफ्ते से चुनाव प्रचार से बनाई दूरी।
हरियाणा में बीजेपी को बड़ा झटका। मनोहर लाल खट्टर के भतीजे रमित खट्टर ने कांग्रेस का हाथ थामा। हरियाणा यूथ कांग्रेस ने पुष्टि की।
महाराष्ट्र में बीजेपी नेता नितेश राणे का ए I am I am को लेकर भड़काऊ बयान। कहा पुलिस वालों को चौबीस घंटे की छुट्टी दे दो, उसके बाद तुम अपनी ताकत दिखाना, हम अपनी दिखाएंगे।
नीतीश राणे को ए I am I am प्रवक्ता वारिस पठान का जवाब। कहा, नीतीश मस्जिद में दो टांगों पर आएंगे लेकिन स्ट्रेचर पर जाएंगे। बीजेपी महाराष्ट्र में कराना चाहती है दंगे।
चुनाव से पहले महायुति गठबंधन में तनातनी की खबरें। अजित पवार, एकनाथ शिंदे, फडणवीस के बीच में विवाद की खबर है। कई मौकों पर खुलकर दिखी है नाराजगी।
आज विपक्षी दलों के गठबंधन एम वी ए की बैठक, तय हो सकता है सीट शेयरिंग का फॉर्मूला। मुंबई की छह सीट पर उद्धव गुट कांग्रेस आमने सामने।
सीट शेयरिंग पर उद्धव ठाकरे ने बढ़ाई टेंशन। सूत्रों के मुताबिक महाराष्ट्र की सौ सीट पर कांग्रेस पार्टी और पंद्रह से बीस सीटों पर शरद गुट के साथ फंसा है पेच।
भारत मंडपम में वैश्विक खाद्य विनियामक शिखर सम्मेलन का आयोजन। कार्यक्रम में शामिल हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जे पी नड्डा और केंद्रीय मंत्री Pralhad Joshi. State food safety index में केरल को मिला फर्स्ट रैंक।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जे पी नड्डा ने सौ दिन के कामकाज का ब्यौरा दिया। कहा, सौ दिन में आयुष्मान योजना से जुड़े सत्तर साल से अधिक आयु के लोग, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज से जुड़े बारह करोड़ सैंतीस लाख लोग।
लैंड फॉर जॉब केस में बढ़ी लालू यादव की मुश्किलें। सी बी आई मामले में गृह मंत्रालय ने लालू यादव के खिलाफ मुकदमा चलाने की मंजूरी दे दी है। सी बी आई ने राउज एवेन्यू कोर्ट में ये जानकारी दी।
अमेरिका में खालिस्तानी आतंकी पन्नू की हत्या की साजिश की शिकायत पर अमेरिका की अदालत ने जारी किया नोटिस। भारत सरकार, एन एस ए अजित डोभाल और खुफिया विभाग के बड़े अधिकारियों को नोटिस भेजा।
अमेरिकी कोर्ट के समन पर भारत सरकार का कड़ा ऐतराज। विदेश मंत्रालय ने आरोपों को निराधार बताया। विदेश मंत्रालय ने कहा, इस मुद्दे पर हमारा स्टैंड नहीं बदलेगा।
दिल्ली में राहुल गांधी के खिलाफ बी जे पी का हल्ला बोल। मान सिंह रोड पर बी जे पी कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया। राहुल गांधी शर्म करो के नारे भी लगाए।